हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि wamp server के your project में folder को कैसे create किया जाता है, ये हम इस वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे दिस पीसी इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे लोकल डिस्क सी ड्राइव में जाएंगे। यहाँ पे इसको ओपन करेंगे। ओपन किया। ओपन करने के बाद हमारे पास ये folder ओपन हो जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे wamp 64 यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये ऊपर folder आ जाएंगे और नीचे ये जितने भी दिए गए हैं ये फाइलें हैं। अब हम यहाँ पे folder create करेंगे। तो folder कहाँ पे create करना है, यहाँ पे डब्ल्यू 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 इस folder के अंदर हम एक folder create करेंगे। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम एक folder create करेंगे। तो folder को create करने के लिए हम माउस का राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू पे जाएंगे। न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे ऊपर दिया गया folder, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे folder का नाम देंगे। जैसे यहाँ पे लिखा मैंने सेकंड folder, तो ये सेकंड folder, ये folder का हमने यहाँ पे नेम दिया। नेम देने के बाद अब हम इसको देखेंगे कि ये wamp server के your project में ये सेकंड folder नाम आया कि नहीं आया, इसको हम चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए क्या करेंगे, हम इसको बंद करेंगे। ये हमने यहाँ से इसको बंद किया। बंद करने के बाद हम इसको चेक करने के लिए wamp server को यहाँ पे रन करेंगे। ये देखो डेस्कटॉप पे ये आइकन बना हुआ है wamp server, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो टास्क बार में ये रेड में हो गया है, इसके बाद ऑरेंज में होगा, इसके बाद ये ग्रीन में आ जाएगा। जब ये ग्रीन में आ जाएगा तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे अब हम काम कर सकते हैं। ये देखो ऑरेंज में हो गया, ऑरेंज में होने के बाद ये ग्रीन में हो जाएगा। ये देखो ये ग्रीन में हो गया। ग्रीन में होने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब हम चेक करना चाहते हैं कि your project में सेकंड folder बना कि नहीं बना। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पे localhost यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब ये localhost यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे ये ओपन हो रहा है। ये देखो यहाँ पे ये wamp server, यहाँ पे ये विंडो ओपन हो गई है। इसको हम यहाँ पे बड़ी करेंगे। ये यहाँ पे बड़ी की, बड़ी करने के बाद यहाँ पे ये देखो wamp server यहाँ पे आ गया है, ये टूल्स आ गया है। तो योर्स प्रोजेक्ट में ये देखो एक folder पहले से बना हुआ है और अभी जो folder हमने create किया वो सेकंड folder है। अब जितनी भी php की फाइलें होती हैं वो folder के अंदर रखी जाएंगी। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि wamp server के your project में folder को कैसे create किया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।